हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान की StockMarket की बात करें तो उसमें यार हर चार महीने के बाद एक बहुत ज़्यादा बड़ी एक इवेंट आती है, हर तीन चार महीने के बाद। तो उसमें आप लोगों को यार एक जो इवेंट है इसका नाम है Result. तो यार यहाँ पर यार सारी की सारी कंपनियों का दो हज़ार बीस, 2020 ख़त्म हो चुका है और उसका Result आने वाला है December Quarter का। तो ये चीज़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है कि यार ये कोई भी आप लोगों ने कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है तो उसका December Quarter या ईयरली कैसा Result आता है, वो कंपनी कैसा परफॉर्मेंस करती है, आने वाले समय में आप लोगों को क्या अपॉर्चुनिटी है वो कंपनी की, और ये कितना प्रॉफिट दे रही है वो आप लोगों को डायरेक्टली इफेक्ट करता है जो आप लोगों ने उस स्टॉक में इन्वेस्ट किया हुआ है। तो, तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को यार December Quarter के Result बहुत ज़्यादा मैटर करने वाले हैं पूरे के पूरे StockMarket में। और यहाँ पर से कुछ कंपनियाँ बहुत ख़राब परफॉर्मेंस करी होगी, कुछ कंपनियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस करी होगी, तो उस चीज़ का Result आप लोगों को जानना ज़रूरी है जो आप लोगों ने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया हुआ है। तो, तो यार यहाँ पर से आप लोगों को मैं HDFC Bank और उसके साथ साथ ICICI Bank, ICICI Security, ICICI, IDFC Bank, IDFC, जो यार HDFC Life, HDFC Security, ICICI Security, banking sector पूरा, और उसके साथ साथ जो भी Result के डेट आई है वो, उसके साथ साथ Bajaj Finance, Bajaj Finserv और Bajaj Auto, उसके साथ साथ Tcs, infosys, बहुत सारी कंपनियां हैं जो आप लोगों को यार नहीं पता होगी। डॉक्टर रेड्डी, ग्लैंड मार्मा, ग्लैंड फार्मा, उसके साथ साथ बहुत सारी कंपनियां हैं, उसका मैं Result का इस वीडियो में बताने वाला हूँ कौन से डेट पर आने वाला है। तो ये वीडियो अंदर देखते रहो आप लोग, हंड्रेड टेन से वीडियो अच्छा लगेगा। सबसे पहले कंटेंट के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर से यार इस लिस्ट में बहुत सारी कंपनियाँ होगी जो आप लोगों ने नाम नहीं सुना होगा। तो यहाँ पर से आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिल जाता है जो नामी कंपनियों में है, और वो मेरे को यहाँ पर से सबसे पहले देखने को मिल रही है Tcs, Tata, Tata Consultancy Services. तो यहाँ पर से आप लोगों को आठ जनवरी को दो हज़ार इक्कीस को इसका Result आ जाएगा। उसके बाद DMart है, DMart का भी यार Result आने वाला है नौ जनवरी को। उसके बाद है यहाँ पर से आप लोगों को नौ नेक्स्ट Tata Elexsi, तो यार एलेक्सी का भी यार Result आने वाला है बारह जनवरी को। तो ये भी बहुत ज़्यादा बड़ी कंपनियां हैं, ये तीन चार कंपनियां हैं जो भी आप लोगों को मैं जो नहीं सजेस्ट मैं, मैं जिसका मिस कर दूंगा तो वो भी मेरे को बताते रहना कमेंट सेक्शन में कि यार ये इसको मिस कर दिया। तो यहाँ पर से यार इसके बाद है infosys, wipro है, और ये दोनों के दोनों तेरह जनवरी को Result आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर HCLTECH है, उसका पंद्रह जनवरी को Result आएगा। HDFC Bank उसका आएगा Result सोलह जनवरी को। उसके बाद हम नीचे की तरफ चलते हैं तो आप लोगों को Bajaj Finserv और Bajaj Finance दो कंपनियां देखने को मिल जाती है। Bajaj Finserv और Bajaj Finance का बीस जनवरी बीस जनवरी 2020 को Result आ जाएगा। उसके बाद उसके बाद आ जाता है H D F C A M C, उसका बीस जनवरी की जनवरी जनवरी को ही Result आएगा। उसके बाद Bajaj Auto है, Bajaj Auto का भी यार आप लोगों को 2021 में Result आ जाएगा 21 जनवरी 2021 को। उसके बाद Bajaj Holding लिमिटेड है, उसका भी 21 तारीख को 21 जनवरी को ही Result आने वाला है। उसके साथ साथ यहाँ पर सर बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो आप लोगों को नाम नहीं मालूम होगा, तो यहाँ पर सर ग्लैंड फार्मा है, ग्लैंड फार्मा का Result आने वाला है बाईस जनवरी को। उसके साथ साथ यहाँ पर सर आप लोगों को HDFC LIFE है, उसका बाईस जनवरी को Result आएगा। J S J S W W steel है, उसका भी यार बाईस तारीख को Result आ जाएगा। और उसके साथ साथ यहाँ पर सर आप लोगों को और भी कंपनियाँ हैं जो आप लोगों को देखने को मिल जाती है। Jm Finance फाइनेंस उसका Result आएगा तेईस जनवरी को। उसके बाद यहाँ पर से यार जो नामी कंपनी है मेरे को देखने को मिल रही है उसी का मैं नाम दे रहा हूँ। यहाँ पर से इसका ICICI Securities का ICICI Securities का पच्चीस जनवरी को Result आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से Axis Bank का Result आएगा सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस जनवरी। उसके बाद बालाजी माइंस करके ये है, उसका भी सत्ताईस जनवरी को Result Result आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से लक्ष्मी करके ये यार ये मैंने शायद नाम सुना हुआ है, इसलिए लक्ष्मी का आ जाएगा Result सत्ताईस जनवरी को। उसके बाद यहाँ पर से और भी आप लोगों को कोपाल, देखो यार ये कोलगेट जो यार कोलगेट आप लोग यूज़ करो करते होंगे तो उसका भी यार Result आने वाला है अट्ठाईस जनवरी को। उसके बाद नीचे की तरफ M and M M and M finance, तो उसका अट्ठाईस जनवरी को Result आ जाएगा। उसके साथ साथ अतुल का भी यार Result आ जाएगा उनतीस तारीख को, उनतीस जनवरी। उसके बाद Dabur का Result भी उनतीस जनवरी, डॉक्टर रेड्डीज लैब का भी Result उनतीस जनवरी को आएगा। उसके बाद हेरिटेज फूड का भी जो Result है वो उनतीस जनवरी को आएगा। उसके बाद यहाँ पर से ICICI Bank है, उसका भी Result आ जाएगा तीस जनवरी को। उसके साथ साथ HDFC First Bank है, उसका भी तेईस जनवरी को Result आ जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर से नीचे की तरफ चल चलता हूँ तो यहाँ पर से यार बहुत सारी कंपनी आर बी एल का उसका Result आने वाला है फर्स्ट फरवरी को। उसके बाद यहाँ पर से और भी जो कंपनियाँ हैं जो आप लोग मेरे को नाम नहीं मालूम होगा तो वो मेरे को बता देना। टीवी टुडे का Result आने वाला है फाइव फिफ्थ फरवरी को। उसके बाद यहाँ पर से और भी जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं उसको ही मैं नोट करवा रहा हूँ यहाँ पर से। उसके साथ साथ ओके, तो इसमें तो मेरे को कोई बड़ी कंपनी देखने को नहीं मिली है। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं, तो अभी तक की जो डेटा है उसमें ही Result का डेट आप लोग देख सकते हो। हाँ देखो देखो यार अमर राजा बैटरीज उसका यार तेरह फरवरी को Result आने वाला है। Rain Industries उसका भी यार Result आने वाला है पच्चीस फरवरी को। तो ये सारी की सारी जो बैंक्स है जो यार आप लोगों को Nestle India इसका भी Result आने वाला है सोलह फरवरी को, ठीक है। तो ये सारी की सारी कंपनियां थी जो यार इस अभी तक का जो Result की डेट इन लोगों ने अनाउंस कर दी है। आने वाले समय में आप लोगों को और भी Result की डेट आप लोगों को छः सात ऐसे पेजेस देखने को मिलेंगे, तो वहाँ पर आप लोगों को Result आप लोग जान पाओगे कि कौन सी कंपनी का कब आने वाला है Result. तो उस हिसाब से आप लोग जो अपनी होल्डिंग्स है जो यार आप लोगों ने शेयर खरीदा हुआ है उसको होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक मारो, चैनल पसंद सब्सक्राइब मारो। ऐसे मेरा वीडियो कंटेंट देखना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहो, बेल आइकन दबा के। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। और भी यार इसमें कोई अपडेट आती है तो वहाँ मैं आप लोगों को बताता रहूँगा, ठीक है। तो बस गुड बाय।